वाहिगुरु जी का खाल्सा वाहिगुरु जी की फत्य अपां इस कड़ी वेच्च गुरु हारगुवन सहुजी दे जीवन वारे विचार करांगे अजवी साधे नाल मयूद हन डॉक्टर हर जंदर संग जी दिलगीर विर्जी वाहिगुरु जी का खाल्सा वाहिगुरु जी की फत्य विर्जी सहब तो पहला ता सानु गुरु हारगुवन सहब जी दे जनम बारे दसो के उन्ना दा जनम कित्थे होया ते ुरु हरग भालन सहब ता से जनम गुरु जनम देकार ते माना गंगा देकार 1590 षाल मिल दें। 1595 वे 1590 मनिया निया है ते मैं भी इसकर के ही उन्हानु 1590 क्यूंकि जुद्म गुरू अरजन सहही शाइदी है उस तो पहला गुरू हर्गबेंट सहथी शादी हो चुकी हूं ठीक है ते गुरू अरजन सहथी शाइदी जुद्धे शोना सुचे दी है जेकारसीं 1595 मनिये ता यही आऊषुद्व दि ऊहारा साल बन दे ते उन्हा दी शादी फिर नौ साल दी उमर वे चोड़ चुगी हिंगी सोनासो चाड़ी यही है जे में पंधरा से नबे मनना ते चौदाँ साल ते भी चूट है इतासिक तो और ते भी चूट है क्योंकि इस कहानी दा मतलब बन जानदा है के गुरु अर्जंग साब इस गाल दे समरत नई सी ते बाबा बुड़ा उना तो वद ताकत रख दे सन एक दूजा सिकिछ वरते सराब्दा सिदात नहीं है तो इदे वरते सराब् ते रिकते है के गुरु अर्जंग साब दा वया मौव पेंड़ दी माता राम देई नाल होया सी अच्छा है राम देई नाल शादी तो बाद उना दे कार काफी देर तक लाद भी नहीं होई क्योंकि राम देई आंदिया ही बिमार पैगे संग तो राम देई ने फिर गुर उननी जून 1599 नू शादी होई थे उननी जून 1590 नू गुरु हर्ग बिन साब दा जनम होया तो इसकर के एक गालब मुम्किन नहीं भी एक तिन मीने दे बाद ही कोई इस तरह दी गालब के बाबा बुड़ा को ले उस दे जनम वास्ते वास्ते माता जी गए हूं तो इसकर जन्हों अची अटा साब केंदे ने एग गुरु साब दे रिष्टे दान दा पेंट सी उत्थे जनम होया तो इह है गुरु हर्ग में साब दे जनम दी गालब जो जन्हों गुरु आर्जन साब जी माहराई दी शीदी हूं दी ओधो इनना दी उमर तकरीवन सोला का साल सी ह बिल्कुल गुर्गदी दी ते क्या जन्दा के गुरु आर्जन साब जी जिदों चले ने लहुर वास थे उदो यह नहीं जम्मेवारी संबाल गे ठीक है तुसी शास्तर रखने फ़ुजां त्यार कार निया इस तरह दी होकम भी उनन दते ते क्या जन्दा जदों गुरु छिरी सहब जान कर पाना दो कर पाना पेंफने ऑनाना दी क गलाऊं दी ए जरी भ डाकी कह लंगों भी और टूपी वाली कल बाती के सेदी काड़त है सिकख स्थी ना एं तिकाल होना है आ लिख ए ऑना 되지 ना के घरुनांग साब्सेख लिघी टूपी वालिक यह झल जों लिय ठीक है सारे गुरु दस्तारीं पेहर सी तो दस्तार बंदी दी रसंदी ये ओँ आमताहरते किती जानी लिए गुरु के बंस्भ तर्बंदी धीद्यास भी साढ़ेकोल मिल तो एक्चलि जी। गुरुकर्णडी दा धेखने लिखतां करते रहे, या निरमले लिखतां करते रहे, उदासी लिखतां करते बेसमानें तो अपनी रस्माने निया सिक इस्टिविक शामिल कर força दे गए, जड़के गृ। सिर्फ एक अरदास को ही कीथिजर्णी है, कोया असे को लिति जांदी है वो गुर्य साफ भन से बंदत नहीं है वो सिलि-चांदी से ली टूपी है ना कि किसे गुरूदी और किसी सुकती है ला हां जी बिलकल है दखकते बैठता है उस Mac variety रूजұ ए मैं है क्राउन जिड़ा है ताज है ओ दस्तार ही हो सकती है तो इस करके सिदान तक तो औरते भी ते इतासक तो औरते भी जिड़ा गुरु साब दा जिड़ा दस्तार पेट करना ते अर्दास करना एई सी गुरु कर दीदा सिस्टम एक कल हो रहे है भी गुरु हरगबिन साब जो देस्तार बंदी हो गई है ते गरुर अजीन फ़र्टी शहीदी होई ए तो दे जहां गीर्दाixa हुकमशी जडा गे shapes के जहांगीरी विचे लिखिया मौजूद है वो अपने को मिलदा है असी किताबां में ची देता हुआ है उस भी जहां की तो कम सिके गुरू अरजन साब दी शेदी तो बाद उदा सारा माल असवाब जबत कर ले जाए ते उना दे बच्चे दे पतनी जो भी कारबार होए उस सारे नो फौजदार मुर्तजा खान दे हवाले कार देता है सजा देन वास्ते तो ए महसूस करके के उदे हुकम दे मताबक कल नो बड़ी वड़ी फौज आके उना नो भी कतल कर सकती है तो इस सारे सिक्छा ने फैसला की ता के गुरू साब जड़े ने ओ जंगल देस विच मोगे तो को ड्गरू ड्गरू तो कि ड्रोली पाईए ड्रोली पाईए वै्च साइडा सी क Agriculture असथ जड़ा गूर हगेबिन सहब्सांडसए तो एते हांके गुरू हगण साब महता गंगा थे अपनी पतिनी दे आरा औप रहन लाप पया ते तकरीबर ते जीट सार उत्छे यानि के उस्वेले एक दाम उन्हानों महफूज हो तो कर डिया दाले तो चले गए क्योंकि ये उस्वेले पैदा जाना दा सिगा या कोड़िया थे तो इनक समा उत्व लग सकता सिगा तो उत्थे डेड़ साल रहे हैं दिसंबर 1607 तक जून तो दिसंबर तक इते ही गुर्द जानवेदा जनम मनिये तो तेरह साल दी उमर बन दी है गुर्वार्ग बिन साथी जानी जनम बारह साल दी उमर विचे मनिया जाएगा गुर्दिता दा जिस तर जनम दी गाल महका रहे सी ओभी थे इस पक्खों भी साबत हों दी के जनम 1590 वालाई ही सही है तो डेड़ साल गुर्वार्ग बिन साब वापस फिर गोई दिवाल चले गए तेरह साल भी उनने कावी परचारदे काम कीते हैं इस अलाग के वचे कावी अस्थान बने हुए जित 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 जाके उनने संगतानों पड़े ही दे बिलकुल बहुत सारे गुर्द्वारे जिड़े बने काईम कर लें दे संग तो हर पेंड़ वेचे सिखी दा परचार कर दे रहे संग ठीक है यह तो वापस फिर अमरतासर साहब आई इस तो वापस सिदा गोईदवाल साब गए ने उते उननों सारी पोजिशन पता लगी है ते इस तो बाद ओ गुरूदा चाक वेचे वापस प अबेदर बन चुका सी ठीक है उन मत्रों दे को ताकत पहला ना लो ज्यादा सी क्योंकि देखो मुर्तजा खान ने खुसरो दी बगावत नो दबान वेच बड़ा वड़ा रोल अदा कीता सी एस करके उस नो जहां गीर दें बहुत ज्यादा तरक्की देती सी जड़े वी उ उसी अकाल तक साहिब नो परगट करना है हां जी ए महान कटना एक यह दिवारे सानों थोड़ा तफसील ना दसो अकाल तक तदा की कंसेप्टा से किस तरह परगट की था अकाल तक सब्दा सिदाते है के सिख ने अपनी वफादारी सिर्फ अकाल पर खनाल रखनी है दुन्य दुन्यावी तक तक तनाल नहीं दुन्यावी तक तक तचड़ा है ओधी दाइरा महदूद है कोई किसे एक मुल्क ते राज करता है कोई वट वर दो मुल्कां ते राज करता है ओधों कुछ सामराज उल्देसन एक मुगल सामराज है ओटोमन सामराज है रोमन सामराज है अकाल पुर्ख नो ही अपना राजा मन देने, उन दे अकाल पुर्ख दी मर्जीन आ लिए उन दी हकूमत काइम है, दुझा, राजे जड़े ने उन दी म्याद भी है, कोई पंच सार राज करेगा, कोई दस सल करेगा, कोई पुझा सल करेगा, फिर उस तो बात उदा हुकम पर अकाल पुर्ख ऐसा है, पेली गाल ते सारी दुनिया ते राज करता है, ते अकाल है, कदे खतम नहीं उन्दा, समय दी सिमा बच्च भी नहीं, बिलकुल, सिदीवी है, वो तक्त सिदीवी है, वो पुर्ख सिदीवी है, ते उस ती ताकत नो लोग इस करके नहीं मन दे, कि उदे कुल फौईदा डर है, उदे डर करके नहीं, सिखी विचे, पाउता है काल पुर्ख दा, डरता है, पर ओ डर इस तरह दानी, ए निर्मल पाउ है, असी किसे नो बहुत ज्यादा प्यार कर देना, ते डर देना, विके ते साधी तो नाराज ना हो जाए, ए ओ डर है, ए निर्मल पाउ है, ए दरसल पाउ नहीं, ए भी प्यार है, प्यार दा एक सिकर है, जिदे चे कोई चीज विच्छड ना जावे, उस करके बन्दा खबरदार चौकस रिंदा है, तो अकाल पुर्ख जिदा है, ओ सारी दुनिया दा मालक है, ओ असल तखत ही हो दा है, सदा व पाउर्मेंट बदल देने पर अकाल पुर्ख दी हकूमत सारी दुनिया ते है, ते सिक दा सिर अकाल पुर्ख दे अगई चुकदा है, सिर्फ एक को एक बादशा है, जिस दी सिक अपने अपनों परजाम अन्दा है, बिलकुल, गुरु हरक बिन साव दा मकसद ऐसी, कोई ए उस अकाल पुर्ख दी ही पर जहां, इस सिदात नाल एसी भी एक छेन पंगर्दे बादशादी घुलामी दी था, अकाल पुर्ख दी घुलामी जिदों कबूल कर दे हैं, ते क्योंकि सब तो वड़ा खुदमुक्तियार अकाल पुर्ख है, तो साड़े अंदर भी अकाल पुर्ख दे हैं, सिद्धे अकाल पुर्ख दे हैं, साड़े विचकार कोई हाकम नहीं, कोई हर समान नहीं राजा, ये पूपत सब दिवसचार के चुठे करता देवाजा, जो गुरु नानक सही ने सदात पेश कीता, निर्पा निर्वेर दा, जीदे नाल जोड़के निर्पा निर्वेर बाण जानता, आप पढ़ दियां, जन निर्पा जन हर निर्पा त्याया जी, तिनका पो सब गवसी, गुरु नानक सबने काल गई है, सवाल जवावेचे, कि वह सच्यारा होई है, हुन ओ सच्यारा की है, सच्यारा ओ है, जिरा साचना जुड़े है, सच्यारा है, जिरा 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 सच्यारा है, ज गुरू हार्गोवन सहीव जी ने एक निम्रता देता और ने सिक्खानों शास्तरतारी बनाता एस दांतक तो रते सही नी लगदा बिल्कुमु विर जी अकाल ताक्त दा परगट होना एक राजसी ताकत वजों भी देख आ जान दा जाए अपन देखिये ता इस मंद वेचे ज जोलमा देख खलाफ लाड़न दे लईए उनने किस तरह तरह त्यार की था देखो गुरू अजनसाब दे हुकम मुताबक गुरू नानक साब दे जो डिफेंस दे सिदाशादा मुताबक उनने कालसा फोज बनाउना ऐस एलान कीता सारे पासे पासे पेगाम पर देते बई मै कालसा फौज बनानी है ते जड़े दे शामिल होना चान आजन बहुत सारे पास तो राजफूत, खत्री, जट, अखौती, चूत, जड़े उनके आजन्द है, सारी अज़ातां दे लोग, ब्रह्मन लोग, बहुत ज़्यादा गुरु सवदी फौज वे शामिल होए और उन्हा पाई, पैड़ा सन, यह भी ब्रह्मन सन, जानी के इना दे पंजाज अर नहां विच्छों दो राजपूत सन, एक जट दो ब्रह्मन लोग जड़े ना शामिल होए और उना नो आंदियां ही गुरु साब ने सारे नो थियार जड़े ने सौंपते थे ते नारी उना ट्रेनि देनी शुरू कर देती, इस तो इलावा गुरु साब ने एक होड़ की था, कि अमरे सार शेर जड़ा सिखाना चाक रामदा से या गुरु दा चाक सिखाना मरकज बन गया सी, केंदर बन गया सी, उस शेर दी फसील, चार दिवारी जड़ी है, ओ किती दिवार बनाती, ए दि जिने अमर्शादे बारां दरवजे ने ना, तेरां दरवजे हैं, हालगेट पाकी तेरां दरवजे ने जरांगरे जड़ाने बना ऐसी, तो इस दरवाजे आले द्वाले सारे पासे फसील सी, ओ काइम सी दिवार, छोटी है छोटी है निशानिया है कि दो अधा था थे अज जो दो मुर्तजा खान लाओर दे सुबेदार नो खबर पहुंची है, तो उसने आप एक्शन लेंदी बजाएं, वो सारी खबर जड़ी है, उते जहांगिर नो पेज़ देती है, ते जहांगिर क्योंकि उसने आगरे ची बिटा सी, दिली ते आगरा दो ही तख़तन मुगन ख़र य ची बरिये तै दिली ची बरिया ते दिली चीविर ए है, तो जो एक अल जहांगिरदा के पहुंची है तो उसने गुरूसाबधनी किता है, सद्दय है, एक अल दिसमबर सोना सो बारा दी मुआ है, जो दो घौर जहांगिर दा पहगामाया एकतीन सला सो ओठार भार किरो जूरु जू कूर मैं कुड़े स cultiv घंट अब भी जूरु सबों जो कि कूरी सुख जनुटs नूरु जो जनुट पे एग्र दि juह जाति जूरु चट्डावल खेड़ा पेंड दी लातिय जितने मजनु ठिल्ला इगॉख मजनुट बर्यानति था यम डफ़डे़ ले ते उदे कंडे ते ए पेंड चंदरावल खेडा सी जिते बाच जाके राम रहे विरे है ते गुरु नानक साभ भी इस राके विच लंके गए ने ते गुरु हागमेंसाभ जाके ठेरे या ते जो जांगी नूँ पता लगे है ते उसने दरबार विच सदन दे बिया इसे दा उननों गरिफतार करके ते सजा देन दा एलान कीता है ते सजा एसी के बारां साल वास्ते उननों गवाली रदे किले विचे कैद करन दा हुकम जाल दा रही है और उनने बारां साल उथे नहीं बिताई ठीक है एक दो गलाँ खास ने गवाली रदे के ले दिया विए गवाली रदा किला शाही कैद सी इसनूं मान सिंग तुमर ने बनाया सी एक दिल्चस्प गले है के तुमर राजपू तो एने जड़ह काफीरे देने ते खानदान दा अपने को रिक राजा इजरा सी मान सिंग सी उसने इसनों साया दिली वी तोमर खानदान ने 706 सन मेंचे बनाई सी दिली दे जड़ी नहीं रखी गई है वो साड़ेकुल सन है 706 वीच जड़ी नवी दिली है उनी सो चौदा मेंचे जारज पंजम ने बादशाह रखिए तो दिली दिनी जड़ी बें टोमर खानदान छोषी तोमर राजपूता विच Babson लबाना सी ठीक है, एक बड़ी तास्व गाले है, के मक्षन शाह लूबाना ऐसे ही खानदान विच्चो सी, और एक होरी तास्व गाले है, के ऐसे खानदान दी हकूमत चीड़ी ये बहुत वड़े इलाके सी, ते गवाली अर्दा किला उन्हादी राज़े दी रहाइश ते किला दूनिस है जिनने शाही कैदी हम थे शिन the जिन ने छोटे है रेास्तान दे बाज़त्यां या शहथादे, या पराने जतनैल या बड़े-बड़े अमीर बंदे या जड़े के पीर-फ़कीरों बड़े बड़े पीर-फ़कीर उन्हा नुं कवालियर। के लिए शाही कैदी थे तो किस्टी वड़ी सजा सी, वड़ी 10 साल, किसց वजदी 162, 25 केहदी सजा सी. और इन आ राज्यां विच वैलासफुर रियासत दा राजावई सी CHAR राजावी सी CKY, के पाड़ी राजे बाई पाड़ी रियास्ताने इना विचो कई रियास्तान दे राजे उते राजस्तान दे बहुत सारे राज़ी जड़ी सान राजपूत उते कैद किते हुए संग तो उते दो गला जड़िया ने ओखियां सान एक ता पानी दी कमी सी दूसरी काले जड़िय नही हो और अऐसे से नचे देता कानदा का हुए हृइच नमक शामिल नहीं। नमक तो बिना अलूनी की चीज्स र복 चीज ती तो उन्हों स्वाद नहीं लग दी, यानि के बेस्वादी रोटी खाना अजड़ा है, वो सख्त सजा विछ शामिल सी, ठीक है। और कोई सजा नहीं होंदी, तो उसी के सिनों को भी दो दिन तो बिना नमक खा दी रोटी थे सबसी कोई नहीं हो खा, अपने आपके बड़ी बड़ी सजा है। कैद तो इलावा ही है, डबल सजा हो जान दी, तो ए होते सजा सी। और इस सजाद दौरान क्योंकि गुरु साब भी बाराणों नहीं कह दी हैं वे चीज़ सान, ते अंदर कोई चीज इस तरह आ नहीं सी सकती। कुछ सिखा ने हरी पर साद द्रोगे राहीं, गुरु साब नहीं अनाज पे जन्दी कोशिश कीती। क्योंकि मुगल बादशाद भी अंदर कोई चीज नहीं जानी, तो गुरु साब चड़ी है, वे कोई चीज मनजूर नहीं सन करदे। तो जो दो को थे पर्मिशन मिलनी कुछ चीज जानी तो गुरु साब ने आप नहीं हो रती ते बाकी राजियां में वेंड़ दिया कर दे साथ एसी गुरु साब दी खासियत थे इस तरहां जहां गेर बिमार हो गया ते उसनों किसे ने सला देती भी जे तू अपनी बिमारी दे अपनी रूह नो पाक कर रूह नो पवितर करना वास्ते तेरे वास्ते जरूरी है जड़े तू लोग का नो बे गुना लोग का नो पीरा फकीरा नो बेना मतलब तो कायद कीता है उननों रहा कर उदे चवी शामिल सी एक जाल बड़ी खास समझनवादी है के गुरु अर गयर मुस्लमानों काफर केंदे से तो काफरां दा आगो जड़े तो गृफ़तार कीता है उननों इस्तजा देती है इस गाल दी मुबार्क दी चिक्टी दी तो फिरका प्रस्ती दिया गला जड़ी आने उफ एलांदा रहन दा सी एनी बाकी जड़े फिरकु सन हिंदूते भी स्तरा दिया गला दा परचार करेया कर दे से जांगी बिमार हो एक अलशना सो ठारां दी ए उननों के सस्लाव देती जड़े पी रफकीरा नों तो कैद कीते है बेगुना है उनु कैद कीते है साले उनों रहाकर एदे विचे नूर जहां दा भी रोला दी बेगम दा नू हर्ग बिन सबनों रहा करते ता जावे एक एक और बड़ी एहम गाले है कि एह हुकम जड़ाया है लेके वजीर खान पहुंचिया सी वजीर खान दो हुए हैं एक वजीर खान जड़ाया सरहांददा जिसने जलम की ता सी लोकां थे ओ नहीं है एह वजीर खान जड़ाया है चन विजिद भी लौर वीच हैगी, यह वजीर खान भी मस्जद बढ़ी मशूर है, तो वजीर खान एह हुकम ले कि आप गवालियत दे के लिए विचे पुच्छ ए, जाने एक बड़ा वड़ा एल कार जड़ा है, वजीर है, वो जहांगीर्दा होकम लाया कि ते गवालियर्दे के लिए पुझा है जद ए पेगाम गुरु हर्गबिन साब को पुझा था उना ने रहां उन तो इनकार करता ते शर्त रखी जे सारे जड़े राजे ने रहा करते ते जान क्योंकि ये भी सारे बेगुनारे तो वजीर खा उन्हें पहानी दे किन्ये के समाजично पलाई वाले किन्ये कि इन्स चोटी कैद वाले राजे सारे दो सा तो कैद जन दी काते सारे रहा करते जान ते वड़े कादवाले जड़े उनची जड़े जड़े कलिया फटके ये जड़े नशीन फटके ब mos सकनो रहा काता जावे जाद एक खबर गुरु साब को पहुंची तो उसले हरी परसाद द्रोगा सी गवाली करता हरी परसाद जड़ा है यादव खान दान दा सी गाँ ठीक है ते यादव खान विचो लखी रहे वन जारा भी हो यह जिला पाई मनी सिंग दा सौरा सी जिस दे क कारवेच बाद चे गुरु तेग बादर साब दे तेड़ तारदा सशकार हो या सी मैंनो जाबता है कि इना दोना दी आपस विचे रिष्टदारी वी सी क्योंकि ये कुछी ना में वेखी है तो कुछ ना आपस विचे मिल जान देने तो गुरु हरी परसाद नो द्रोगे चे घुरु नहीं तो गुरु साब उसले उननजा जड़े सन छोटी कैद वाले सन ते बहुंजा लंबिया कैदा वाले सन एक ना जड़े अक icon रिया करते अगे दे ते जडरे बहुंजा सन उना वास्ते उना ने मूंजा कदिह व्ला Echo Thanki के अन। जड़ु नускे बैदा अव और उना दी निर्पक्था था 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 के जखेहंगी इरूए है, उन्नह दें नाड सुलह दें ली मुझ्य बुगरहोना पया ये जखेहंगी इरूजा दें रही होगी सुखाम ही हम चाहर हूं जबहुतак गुरूसाभ रेया हम उन् सब्सक्राइब परूर घवाली हुताड़ कि맛Am गुएंदवाल जड़ा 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 कश्मीर दी सेरवास्ते जा रहा सी गुएंदवाल जड़ो उसने पत्तन पार की तहे ओधी गुरू हर्ग कि यह जानदा है कि इस तो बात दोने जने साही मियां भी इतनु मिलन गए है क्योंकि उना देने छों से डी सी उना दी फिरे भी कई सोमे निख देन कि एकठे हो शिकार वास्ते यहां किश्मीर दी सहर करने वास्ते हैं तो अडिक गाले जो गाला है जो कला नौरा कठे हो या अटे हो चंदू अगहाता हो फॉसकुड है विलकुल चंदू नौ झस तना मैं पेछे जिकर करके ती ताइए हैं गोरूसु करते हैं उस सजा दे ले तो सिखा ने सजा देती तो गुरु साहब तो एकठे वकरे चले गए ने चंदू दिस सावे लेगे गुरु साहब आप शामिल नहीं सानु ठीक है श्याद दिलगीर जी पर रहे तो कलान और तो कश्मीर चले गए गुरु माराज जी जहां गिर देनाड तो अमरतसार सहब नहीं है जाए कश्मीर दे दौरे तो बाद जदो गुरु हर्ग बिन साह मुड़ देया तकरीबन दिसंबर दा मीना हो चुका सी 1602 विच दिसंबर दे मीने सब तो पहला काम कीता है उना दिना विच पिर्थी चंदी डिथ हो चुकी सी मौत हो चुकी सी दिसंबर चे पहुंचे ने हाँ जी दिसंबर 1602 विच वापस आए ना जो दो किश्मीर दे दौरे तो जो वापस आए ने उना दे ताय पित्थी चंदी मौत हो चुकी गौर जिन साव दे वड़े पाई दी ठीक है तो दी मौत वास्ते वास्ते उना दे पिंड हेर गया जिस तरह साड़े रिवाज है मजास जो यह बंगे डिवाली ने इसी गाल रिवाली ने इसी जिवाली अकुबर में यह जूरा कि नमबर दे शुर चून दिये तो 18 दे संबर नो दीवाली ने इसी पर गुरू हरुष हर्गद साफ थे आऊं ते संगत्थी कठी होई है ते दीवे जगाया दीवे खुशी जगा करने ते विचारा होने याने रोशनी वास्ते दीवे जगाए तो जड़ी वाले दीवे जगान दीगाले ए ते जाके मारा जर रिंजी सुन तो भी बाद गाली शुरू होई है मानता दे वेले बिल्कुल अमरसार चे दीवाली मनाओंदा कोई कांसेप्ट नहीं सी कदे भी कि दीवाली नहीं मनाई गई जड़ी बाद दीवाली दे जाए वे इस वास्ते भी ओधिन कड़ने सोखे हो जाने सन वह दिवाली कि दने मैं लिए पहली कि दने और दिन जड़े सन पता लग जाने सन वरना अमरसार बेच गुरू हर्क बिल्साब ना ता दीवाली वारे दिन दीवाली मनाई जान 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 चिर आवा चरन दे बाने ते जरी आतश बाजी दा काम है तो निस सो संसाली तो बाद दा शुरू किता गया जड़ा एदे ते लखार पर यह जड़े जांदे ने पही ना ता आतश बाजी सरोवर से डिक दे सी सारी गंदकी हो थे पह पहले ने इसी पॉलिशन हों दा सी गां ते होन ता पामे दे जजडर कारते ते पर पैसे ता जबी वेस्ट किते जांदे ने और एक घलत ते हो आरते किते जांदे जिदा ना गुरु हर्क बिंसाब ना सबन दा है ते ना से खी दे ना सबन दा है पर बुरूदा ली आतश वाजी वी जजए उन दिया जो के मेनों भी गुरुबानी दे सुने हैं दे भी ओलता आप बाता वरन खराब कर देया पर दूशन फैलाओं नहीं है ने अगल्कुल ए सारी गल्ला जडिया ने देवाली मनाउन दे उल्ट जान देया ने ना सिदान तक ताहुते ना इता सक ताहुते ना इंवाता वरन दे पक्षों सह गल है वैसे ता इस तना दे तो और किते भी मुनों ने जड़े निया तो घलत है हां जी ते होनवीर जी अपाँ उस पास से आगे के मुगल दरवार दे नाल बदिया सवांद सन गुरु मारा जी दे जहां गिर दे समय तक फिर अचानक जंगा जुद्धा रेड़ा महौला किम मुगल सुबेदार या फौईदार ने गुरु साब दे कमा में विच कोई दखल दें दी कोशिश ने किती सिखी दा परचार बार दस्तूर चल दा रहा पर इस दोरान एक कटना होई है सोला सो एकी दी सोला सो एकी विच जदों गुरु हर्ग बिंद साब रुहिला पेंड जिदा गुरु अरजन साब ने गुबिंद पूर रख रहा थी होनो देना हर्ग बिंद पूर है अलांके पुराने कागज़ा में चल दा रहा है जो दों गुरु हर्ग बिंद साब उथे गए है तो उस दे कब्जा कर लिया ऐसी कि चंदू ने ठीक है गुरु अरजन साब दे चिदी तो बाते चंदू थे उससे पुतर ने कब्जा कर लियाजी जो गुरु साब ने देग्या कर लिए टे वुरु अठ तर उथे जाकर वापस लिया ते चंदू दा पुतर उद यह दिन बाद तेन सितंबर नूँ तेन अक्तूबर इकी दे तेन फिर दुबारा पहुज लेकर आगे ने और इना दी बाद किसम थी कि ए लड़ाई वेचे सिखाने तों फिर हार गए और तेने तेने मारे गए यानि चंदू दा खांदान यह थी खत्म हो गया क्योंकि उस दा कोई को पुतर सी उदे कुडम ते उस दा जड़ा साला सी ओभी उथे लड़ाई वेचे मारे गए यह पहली लड़ाई सी ठीक है इस दो बाद फिर जांगिर्दा कोई हतर नहीं सी ठीक है हाँ जी उन दी अपनी जी उन दी अपनी जी इस तो बाद आजएंदा है शाजहान जो तो शाजहान ने हकूमत समाली है उस दो बाद शाजहान वी जड़ाई कुछ रवास्ते मुतस्बी लोकां दे असर इठा आग शेख इमद भी थे कई हो रहा दे असर इठा आगया तो फिर सबंद सुखा में ना रहे पर इस दे बावजुद मुगल दरवार नाल कोई टकर नहीं होई ठीक है फिर इस तो बाद जड़ी असरी दुजी ड़डाई होई है ओ सोला सो चौनती विच होई है अपरेल विच व मुगल फौजा ने हमला कर देता है एस लड़ाई विच बहुत सारे सिक्वी शहीद होई है ते जड़े मुगल हमलावर ने उना विच बहुत ज्यादा फौजी मारे गए ने ए लड़ाई दरवार सब ते लोगड़ जड़ा रहा है उदे विचकार होई है इस तो बद जो ओहर के पज़े है फिर कालसा काल जे वारे मैदान जित है उनकालसा काल जाए इस जगह ते भी ड़ाई होई है काफी देर तक लड़ाई चर दी रही है रड़ाई तो बाद जो दो मुगल फौजा थे जरनेल मारे गए ने फिर फौजा पाच गई आने एगले दिन बीबी व वजूद ने ते जड़े के वाबा लंगा जड़ा सीगा ओधी जाइदाद सी जिते के रस्मान निवाई आगए है ते लों लंगा अपने बाई गुर्दास ने विए उस दा जिकर कीता है तो इस तो बाद एक होर लड़ाई होई है इस लड़ाई विच हारं तो बाद रहने जून 1984 तक तो इस तो बाद जड़ी दूजी अगली तीजी लड़ाई जिनों सी कहने है वो महराज पेंट दी लड़ाई है महराज आज जड़ा बचिंडे जिले विच है मालवेच हाँ जी तो महराज पेंट विच गुरू साब गए हो इसी गए तो लला बेगते कमर बेगदी फौज ने इना तेमला की ता ए लड़ाई 17 दसंबर 1644 ते दिन होई है और ए लड़ाई विच जड़ी ए कई दिन तक चल दी रही है एदे विच सिख भी बहुत शीद होए ने सेंक्ड़े हाँ दी गिंती च एक सोमा दोजार तो पर सिखां दी शीदी गिंदा है थे हजारा दी गेंती चे मुगल फौजां मारीया गई है नै तो एस लड़ाई तो बाद मुगल फौजां दा लकट अट उट गय है और उन्होना ने महसूस की था भी गुर्व हाग बिन साब ना लड़ाई ड़ान दा कोई फायदा नहीं इस तो बाद पर गूराग बिन सा किसневbar da nagra ऑं座 एक इए पाश्य नहीं विसाया सी ए फंदरा सो बाई वीच गूरु नानक साब ने विसाया सी ए पंदरा सो, ऑश अठानौे ज़ू अरज़न साब ने विसाया थी नहीं विसाया सी ओ पाकिस्तान चे रह गिए रावी तो डेकणडे से बाच रही है वो भीड भी उतसी ठीक और गुरुगो में पहला सुऑला सुनजलेब भाइगू देड़ास ने तियार की ता सी ये Blodas ने तियार में लाके de ते 1770 जाता के ये बीडे थे रही है जाता के एना ने एमेशा दुरानी दे पुत्तर ने हमला करके इस शेर नो साड़े आ नहीं उत तके 6 शेर विच रही है तो करतार पर विचे गुरू साफ दे आन्तोबाद मुगला ने हमला नहीं की था ठीक है क्योंकि यो ना ता लक टुट चुका सी दिसंबर ती महराज दी लड़ाई वेचे तो गुरु साफ दे को ले एक पैंदे खान आदा एक पठान सी जिसनों गुरु साफ ने आभी पाले आ सी और उसनों काफी देर तक बड़ी असूलता दें देरे सन ओ जद काफी उमर साथ देता ते इना नो गुरु साफ दे साथ चड़ना पया गुरु साफ दी नोकरी तो नो गाड़ देता गया ए फिर जाके जलंदर दे जड़ा सीगा फॉज़ार ओधी फॉज़नों नाल लेके इना ने छबी अपरेल सोना सो पैंटी दे दे गुरु साफ दे हमला कर देत करतार पर गुरु साफ महराज दी लड़ाई तो बाद जिननी बची खुची फॉज़ सी उना देना ओ देना थोड़ी जी फॉज़ना ली करतार पर आयो है सन कुछ संगत होर भी शामिल हो चुकी सी तो 26 अपरेल सो पैंटी दे दे ने पैंदे खां और उस दे जड़ाई द जलंदर दे फॉज़ दार तो फॉज़ दे आके अमरा कर देता और एस लड़ाई दे विचे बहुत सरा जड़ा पैंदे खां दे अपने साथियां दावी ते जलंदर दी फॉज़ दावी नुकसान होया ए लड़ाई तेन दन चड़ दी है छबी सताई थे अठाई अठाई प्रायर नुँ पैन देखां ते दूज़े जलंदर दुवाई जरनेल सनु मारे गया ते रहन देखूं दे जड़े फॉज़ी सी जड़े मगल फॉज़ी सी ओ रडाई चो पाच गयने इस तो बाद गुरु साब ने शहीद होए सिंगा अन्दा संसकार अपने हती कीता है मह सारा सिक परवार एक परवार है वो सारे सिक अन्दा अपने परवार ना हिस्सा समय देए सी तेज़ करके उन्हाने अपने इन शहीद पुत्रादा सत्कार भी अपने हती कीता है ठीक है हुन गुरु अर्ग बिन साब ने महसूस कीता भी इस तरह ता आज यह लड़ाई होई यह का नो कोई हो रह मलावर होएगा उन्हाने फैसला कीता भी उन एदी थांते जाके कीर्थपुर साब विच रहना शुरू कीता जाए तो अगले दिन उनत्ती अपरेल वाले दिन गुरु साब उत्थो सारे सिसकार था जिदो उन्हाद यह जडियां गिठे सी जाल परवा करन तो बाद गुरु साब जड़े ने कीर्थपुर विच चाल पेने तो कीर्थपुर चांद यह उनत्ती अपरेल नो रह विच फगवाड़े विच वी एक छोटी रडाई होई है जिदे विच वी गुरु साब ने मुगल पहुजा नो क्योंकि यो भी उपरों हुकम नही सी राची किसे फोजने के रहा लडाई विचो ना चो काफी नुकसान उठाया तो पाच गए तो फगवाड़े तो बाद गुरु साब जड़े ने तिन मई 1635 ते दिन कीर्थपुर साब विच पहुच गए ने कीर्थपुर साब नो उना दे बेटे गुर्दिता ने वसाया सी जे उस जगह ते जड़ी गुरु हरगबिन साब ने राजा कर ले आंच यंद को लोगजरा बिलासपुर ता राजा सी खरीदिया सी गा ठीक खरीदिया सी सोला सो चोवी विचे जमीन खरीदी सी ते 1626 विचे क्यों गुरु साब आपता जानी सके ते गुर्दिता नो जमीन खरीद के जड़े जड़ी लड़े उनना ने उदावी माकसद कोई जमीन ते का अवजा कारना नहीं सी बलके के इन ने भी एक फकीर ने ने उस वाल भी कीता सी भी तुसी साथ शास्तरा एड़े काले बास्ते रखे हो एने अजी विस तरह हैं एक गल आम है के गुरु आपटिया लड़ाया ने ने 2 वारी रुई लाज होई दो दिन फिर उस तुमात अमरिस्र भी छोई फिर महराज भी छोई पिर उस तुमात करतारपूर पहर उच्खुई तें दिन कुछवे च्छोटी लडाईे जड़ी फगवाड़े छोई है इस तो बात जाकि ओंगर प बाब शामर नहीं गुर्दिता शामर है पहली जुलाई सो पैंटी लड़ाई है ते रुपर दिन वाब ने हमला कीता है हंडूर ते राजे दी मदद वास्ते बाबा गुर्दिता फोज लाय के गए ने ते नंगल सरसा जिनों आजकल खाली नंगल केंदे या सरसा नदी दे कं कीता है हंजी जो दो किसे ने कोई चीज ते कबजा करना होए हमला होदों कीता जाना है हंजी जो दो किसे ना लग बिना अकारण किसे नों तंग करना होए ता हमला कीता जाना है जालम हमला करता है हंजी सो गुरु साब ने हर हमले दा मुकाबला कीता है डिफेंस कीता है हमल नहीं किता तो अड़ा दूज़ा बड़ा आहम सवाल सी ए गल है 1635 बाद दी गुरू साब गई है टीडी गरवाल दी राइताने शीरी नगर है शीरी नगर वेचे लो गुरू साब गए ने ते उते उननों समराथ रामदास दा नादा एक बंदा मिलिया है समराथ रामदास को चोटी मोटी चीज नहीं सी शिवाजी मरटा जड़ा के जिसनों हिंदू अपने एक बड़ा वड़े जर्नेल देता औरते पेश कर देने खास करके जड़ी शिवसेना बनी हो यह जिस देना आते हो शिवाजी मरटा जड़ा के माराश्टर दा सब तो वड़ा हीरो गिन्या जिन्यार जन्तम है उड़ा उस्ताओ सी समरा द्रामदास ने उसनों तयार किता सी फिलास owी सियासी गरना सारी वड़ाजियां सखाई हो सारी सियानफ जड़ी उदे उस्ताद दी सी उन्हों पुचके हर काम कर या कर दा सी ठीक है तो गुरु हर्ग बिन साब जदो शिरीन अगर पहुंचिया थे इसमराथ रामदा सी उन्हा देना इत्थे आया हो या सी शायद कि ते तार्मक यातरा वास थे बद्री ना थगर वास साब दो आया होगा तो खैर मुला काते ना दियो हンダई उन्हें देख्या उन्हें गुरु नानक साबारे सुने हूए थे समराथ रामदास ने क्योंकि गू्साब सारे पासे चालिछ सार किनो मिटर ते सफर करके ऊपर चार रक व्थे तो थे उसमराथ रामदास ने गुरु ह अद्यागी सन, उदासी सन, पर्चारक सन, तुसी उना दी गदी ते बिठे हो ति उना दे कुलता थियार नहीं सन, तुसी अतियार पेने होए ने, तुसी शाही लिबास पेने होए ते एक आरण की है, तो गुरु साब कहान लगें, एक शेस्तर जड़े ने गरीब दी रख्य ते जर्वाने दी पक्या, जलम दे नास वास्ते ने एक हमले वास्ते नहीं है, तो गुरु साब कहने लगें, गरीब दी रख्या, जलम दे नास वास्ते है, और किसे मकसद वास्ते या थियार नहीं है, तो गुरु साब कहने लगें, गरीब दी रख्या, जलम दे नास वास हथियार नो एक डिफेंसव देता ओरते पेश कीता है गुरु नानक तो लेके गुरु अग्बिन साब तक इस तरह ही दस पाधिशा तक फ्री इस तरह ही होया एक और गाजडियों ने कही के गुरु नानक साब ने ता उदासी बाना पैने आ सी ते तुसी ए लगदा है जिस त प्रतम करंतों बाद फिर संसारी कपड़े पैन के ते खेती कीती है अपना परवार पाले है संकता नो लंगर चिकाया है अपना दस्वान देविचों उनने कर्ट करना वंट शकना फलसफा समझाया तो गुरु नानक साब ने माया त्यागी सी दुनिया ने त्यागी सी समरा ख्रामदा सकायन लगा हाँ ये बात हमारे मन पावती है और उसने फारी दी सिख्वा जडी शिवा जी मरहटा नो दिती है वक्री काल है शिवा जी मरहटा वोसे सारी सिख्वा पूरी तरह अपना नहीं सके क्योंकि ओभी लड़ाईयां विचे उफेंसिव देता उड़ते तो नहीं है पर सिक्खे भी जड़ी सिक्खिया है और समधुन भी तुम्राइबु तुम्रातर असनों को राख बिन सांब में धिती ती ते उसे सिख्खिया विचौ कुझ जिक्षिक ओस सिख्खिय और स्विन नुद्टि यानि शिवा जी मिरत्ता को लगी सिख्खिया गुर केर्ट पर साभी रहया बारे वक्री गाले यह वक्ष वक जगाते परचार दोरियां वसते जान दे रहें नानक मता वी गए भी गयी यह जिए अधासी आने कफ़ा लिए शी गुरु नानक असका भी चुड़ा यह जो ते ना इस जगा दा गुरु नानक मता जिडा चाल पे आ अब आजवी उते उसना नानक मुझता है तो गुरु हागिबिन सब्सक्राइब एक और खास है किर्थ पर रहें देयां उन्ना कोल बहुत सारे राजपूतर राजे जिडेसं जिना ते मुगला ने अमला करके उनने रियास्ता ते कबजा कर देयां यह वो राजे जिनानों मु नहीं होई से ठीक है बड़ी एमगाल है कि उनन ने बहुत सारे राजपूतर राजएयां नो पना देती कीर्थ पर साफ राजपूतर राज़िया दा एसाइलम सेंटर सी पनागासी जिड़ी बड़ी बड़ी जिड़ जिक और ए राजपूतर घुरुु साबत दे उन्हा कर अब भर एदु जरा ना दे अनिन सिक्छा मागूं। ईजदे राजपूत राजर राजस्थान देऊ उत्यज आपना लेकर बैठी हूँ। जदो गुरु साब जोतीजोतिय उन्हां उन्हार एक बड़ी आम गल विखन वाली है। राजपुता मेंänderजा में वाजवा की वि reported में लिचा सकार की है, राजपुता राजव कि राजवाजा है, राजवार की एंठा राजवा और देख राजली ओर चौना टो संद्तिधीया उनया कि और तो जिटें जही वुत दित शत्व आदे हैं, तो चैना ऐग और तो दिखा गया एक और राजा सी गा उसने भी दोड़न दी कोश्की ती तो उसनों रोक लिया गुरू हराय साब ने उसने फिर दूर चाके पेट विच कटार मार ली उदा भी सथकार जड़ा गुरू साब देना ली किता गया कहना मतलब इस तरह गुरू साब जड़े ने जिनान उपना देदे सी प्यार भी बहूत करदेशी हर सिख ना लोना लोना दा प्यार सी पामे कोई परवार जड़ा जिस तरह सथकार दे गल कीती है शेहिदन दा सकार अपने अथी कर देशी तो गुरू साब ने जड़ी गुरू नानक साब दी सिख्या सी के सिख्या पाई चारा है एक कारा है एक परवार है अशी कहना Fatherhood of God, Brotherhood of Man, सारे पहन पाई ने क्योंकि एको जोत है साविच वस्ती है एक पिता एक के हम बार कर तो उसारे अंदा जड़ा है सादा फलस्फा सी गुरू हागिबिन साम ने अपने अथी करके अपने प्रैक्टिकल रूफ विचे दिखाया इसे कीर्थपर सभ गुरु माराजी अपने प्रवार समेत रहें दे प्रवार भी वड़ा सी शे में पाई श्यादा प्रवार लेचे कर दे लिग जी जी गई गये अंदे गुरु हरुआ जी जेनाचे एक बेटी भी भी वी लो प्रवार भी यो थी तेक से लांदा लादा मला पेंड़ अधर जगरामा लेको अधर नादे ओधर द्वारा भी बने हैं तो एक परवार चे गुरु हरुआ बिन साब जेनाचे रोते रहे ने कीर्थपर से कीर्थपर साब तकरीबन नौ साल उते रहे ने ठीक है पहनेक नौ साल एथे तेन मार्च सोना सो चुताली दे बने हैं जो वाल पटोली थे कल्यानपुर पटोली पिंड़ वह था जिता गुरु नानक साब पहला आ चुके था अचचा है उन याद विचे घुर्द्वारा भी बने हुए है ऑग गुर्द्वारा पटोली पिंड़ है चार पिंड़ा समू है किर्थपर ठीक है एक कमाल बिल्कुल सिक्षी से दानता है। गुरु साथ दानता है। गुरु साथ दानता है। साथ जल्कुल साथ गुरु नानक चाथ धानता है। गुरु नानक चाथ गुरु शांता है। करेंनु पनु determinesॉज राविधर रुभ कि समुणा रवी दिल्यूों गुरु अंगत साथ गया। कि एरत पूर साव चे पई दी वारी क्योंकि गुरू हर्ग मिन साथ दसकार हो आए तो दी नकल देता हुरते लोकाने जड़ा करना शुरू करता है हर दौर वारी नकल सिक्षी सदानतां दे बेरकुल लुलता है नेडे जड़ा पामे नेर होवे पामे कोई इस तरह दी छोटी वे किसे विच्वी तुसी जल परवा कर सकते हो पर जड़ा स्पेशल की पर जाना है करम कांड है ते करम कांड नो गुरू नानक साब ने रोकिया है जड़ा के गुर्मत खिलाफे शुरू जी गुरू हर्ग बिन साथ जी वेले परमुक सेख हो है ने उनना वारी सानू जिड़े के सोना सो इकती विचे चिड़ाई कर गया, सोना सो इकती चिड़ाई कीती है, एक सो पंजी साल तो बाद उना दी उमर सी, यहनी लंबी उमर जड़ी है, बहुत काटोया कर दी है, क्योंकि बाबा बुड़ा जी दा मेल गुरू नानक साब नालोया है, कथू नंगल अलाके विचे उस्तो बाद उसारे च्छीयां दे च्छीयां गुरूआ नाल जुड़े रहने, और सत्मे गुरू दे दर्शन भी उनने कीती होनगे, क्योंकि उनने जनव सोना सो इकती विचे एक जड़े ने बाबा बुड़ा चिड़ाई कर देने, बाबा बुड़ा ने जो गुरू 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 गैना परकाष होया है, ते पेल ग士ल TON Re holder ओ मान वी उननों आसल होया है ठीक है, फिर उस्तो बाद जोड़े गुरू हरग बिन साभ दी सस्तर विद्या दी गाला उन दी है, ता उस रज़ भी बड़ा वर गे जरनेयल देती हैं, ठीक है बुड़ी उमर हो चुकी राखिवरी उधिया उनहां जो अनु देती है, सो साल दी हुद दी उमर सी, जदो उन से संगता नो लायके गौालीर जाया कर दे सी ता जो हो सके ता उना देके ते दर्शन कराई ये नहीं ता जिस ता ते बेठे ने उस ता ते ही उस ता नो जारा लाया ये तो जो तो सोला सो एकती विच बाबा बुड़ा दे डेफ्ट दी ए मौत दी ए ता गुरु हरग बिन सा दे आपने अथे की ता सुला सो एकती तो बाद होर भी जड़े ने जड़े जड़े साही मिया मीर है उदो गुरु हरग बिन साहब लहारा आयो से जदो साही मिया मीर दी मौत दी खबर मिली है ता उना नो दफनान दे विले भी गुरु साहब आप उते पोंचे ने तो भी से खीच बड़े बड़ा रोल रहे है क्योंकि गुरु गूर्भाने देत्यारी जड़ी है संपाधन जड़ी है उन्हादे अपने अथि लिखा गया उसाली तो ते गुरु खर्ट बिंत साबनों विद्यावी देन विच्छ रोल रहे हैं तो इसकरके घुरुमानी दे बैक पुर दा राजा जिटा चिलाई कर गया और एह ओ राजा सी जिसनू उस दे पुतर समेट गुआदी अर्दे के लिए विच्छो गुरु साब ने रिया कर वाया सी ते जो दो चिडाई की ती ता बिलास पुर रहमाद चल दी जड़ी रियास ते गुरु साब आप गए ने ते जड़ो भी कोई डेथ हुंदी है ये शादी हुंदी है ते गुरु साब जड़े ने बिलास पुर रियास्त विचे पुजिया कर दे सानू कल्यान चांतो बाद 1688 विचे पाई बिदी चांद जड़ा है ओधी जड़ी जड़ी ये तियारी होगी है ओधी जड़ाई कर गया फिर 1644 विचे गुरु साब दे अपने जोती जोत्समान तो कुछ रिपईला पाई जाती माल लजड़ा है ओधी मौत उन्दी है पाई जाती माल मुर्म तो पहला अपने पुतर दयाराम जनू परोत देना ते वियाद किता जन्दा दयाराम परोत एदी बामी गुरु हरक ब जाती माल दा शेयद तो अनू पता हुए के पाई सिंगा परोत जो दो बीबी वीरो दे उन्दियां अमला कीता गया है ते सारे जन्हें परवार चबाल चले गया बीबी वीरो पेच्छे अमर सार चले गए इसी ते ओसनू उत्हों बचा के लिजान वेच पाई सिंगा दा बड़ा रोल सी पाई सिंगा ते पाई बाबा को सुनू चबाल चड़ के आई संग वापस आके पाई सिंगा फिर लड़ाई वी शामल होया ते शिहीद हो गए ने जाती वालो ना दे पुतर संग ते दैयराम परोत जेड़े ने गुरु साब देना ना अन्दु साब किला चड़ो तो बाद रहा ए उपरवार सी ते हलांके गुरु हरग बिन साब दे वेरे दो गलाहोर एम ने दो हस्तियां एम ने एकसी पाई पिखा पाट उस परवार चो पाई कीरत पाट ते पाई मत्रा पाट संग जिना दी बानी गुरु गरु गरंट साब शामल होई है और यह दोने जड़े ने रुईला थे अमरसादी ड़ाई वेचे शहीद होई है गुरु गरंट साब जिना दी बानी है उन्हें वेचो दो शहीद कीरत पाट पाट ते मत्रा पाट वी है इससे तरह राजपुत परवारा वेचो परमार परवार है पाई बलु दी शहीदी जड इना युटि शहीदा एना वेचव मनी सिंग नेओं को हम इना पाई मनी सिंग जडे इना दे पोटरे संग अबलू पर ज़ी जडे पाई बखे उड्रें में 그게 इग्या दसब्दी जडे शहीदो Sakram सिग सेना ने ठंवे इस तारह सो ठंजा ताक अटू से शीद हुए है इसारे परवार चो छपंजा मेंबर शीद हुए ने तो ए बल्लू जड़ाय पाई ए गुरू हर्ग बिन साब दे परमुख सिखा में चुछ संग पाई प्रागा पाई पिराना ते पाई जेठा जड़े ने ओ पाई महराज द परवार ला हिस्सा हिसान जाता जंगा में शीद हो ने यहां जड़ों थे चड़ाई कीती ते गुरू साब ने उनन दा जित्वता को स्कार अपने अध्य कीता है इड़ा वड़ा गुरू साब दा परवार सी छे बच्चे नो छड़ दे उ उनन दे हजारां बच्चे संग स सेंख्ले शीद ने जिनन दे बारे च आम लोका नो पता ही नी ते उननने शीदियां दें तो बाद कोई इस दे बदले इवज विच कुछ मंगया नहीं सी मंगया की सीगा गुरू दा प्यार सिख्खी दान उननों मेलिया इस तो वड़ा दान कोई इस तो वड़ी गल कोई ते गुरू दी मानता है इस सिख्धी मानता है बिल्कुल जेकर अपमा इनना गलावनों सुनांगे विचारांगे साध्डावी गुरू दे नाल जरूर प्रेम बढ़ूंगा ये थे अपमा शेमें पारशा दे जीवन विच्चों जड़े मौक आंशने ओ विचारेया अगल पेरत रीजै सिर दीजै काण न कीजै चाओ तो बेमो खिलन का चाओ सिर कर तली गली मेरी आओ सिर कर तली गली मेरी आओ सिर कर तली गली मेरी आओ